मैं मनों जादाओ, सरशती ग्रूप आपको लेके चलते हैं वर्तमान भारती समाः प्रारम्य सिच्छा के अंतरगत, सिच्छा की प्रकृति आज हम, सिच्छा की प्रकृति के विशय में अध्यान करेंगे कि सिच्छा की प्रकिर्थ, यानि कि सिच्छा हमारे जीवन में किस प्रकार परिवर्तन ला सकता है, हमारे प्यवहार में, हमारे जनम जा सकती जो में किस प्रकार परिवर्तन ला सकता है, आगे पर चुछा बढ़ा सकता है, तो यह सिच्छा की प्रकिर्थी है, इसके अंतरग निम्री की, Headlines और Topics हैं, उसके मातरन से हम सिच्छा के प्रिकित के बारे के नठें करेंगे। सबस्से पारा Headlines है, सिच्छा दुई मुखी पर पुरिया हैं, इसके जनवताताः एडम्स, महोद, वाट जानप्रास हैं। इनके अनुसार सिच्छा में दो दुरूप होते हैं, एक सिच्छक, दूसरा छातु, सिच्छक वारा सिच्छात को ज्ञान परदारी किया जाता है, सिच्छक को सिच्छा दिया जाता है, अगर सिच्छक कोई कुश्चन करता है, कोई प्रस्ण करता है, तो छातु कुछ को सुना रहा है कहानी तो ध्जान पुरव का चाटथ उसको सुन रहा है धीरे धीजरे किसी के मादल से दो घ्ड ये आपस नंज़ करते है एक दूसरे में मिले रहते हैं अक्र घ्र को अर्प और वे हमें परिवार के परिवर्ता में लाते हैं पारा है सिच्छा, दूसरा है छाथ, यानिकि दो लोग, दूई मुखी, दो लोग रते हैं, एक सिच्छा, दूसरा छाथ, इन दो मुखी भी की सिच्छण प्रिक्रिया चलती है, सिच्छण के गारा छाथ्रिवेंड हर संभव सर्वानुल विकास किया जाता है, सिच्छा दि प्रिया है इनके जनताता है जान डेवी महुदर जान डेवी महुदर काना था कि दो ध्रों के भी सिच्छड कार्थ को ही नहीं सकता है दो ध्रों के भी सिच्छड कार्थ कभी आगे नहीं कर सकता है उसके में तीसरा ध्रों आथा पार्ट करम का होना नितान आउस्ट है बिना पाठकरण को शात्र को क्या पढ़ाया जाएगा या जानडे की मौदर नहीं बांते थे पाठकरण का मतलग यह नहीं कि वह केवल पुष्ट की ज्ञान से है ऐसा नहीं है वह समाज में पुस्तकी ज्यान के बार समाज के द्वारा सीख अनुवव, विचारों, भावों को किस प्रकार रखना है, सुनना है, दीरे दीरे अनुवव, द्रहन करना है, इस सारी चीज़ें समाज के बार सिखी जा सकती है पाट्रों के मतलब यह नहीं कि वह पुस्तकी क्या है, यानि कि वह पुस्तक से भी हम सीखेंगे उसके अलावा समाज से, संथान से, आसपरोस से भी हम सीख सकते हैं, तो यह पतन चार्डे मौंदे का है त्रीव की परकिलिया के अंट सिख्छ, शारख, और प्रक्रम आजदा है अगला है, सिख्छ एक दट्टी परकिलिया है, क्या है जट्टी सीख, यानि जियां तब चलने वाली परकिलिया है बच्चा जब जन्म लेता है, जब जन्म लेता है और जब तक वह मर नहीं जाता है, वह कुछ न कुछ सीखता रहता है, इसके तरह आप संसान के मादम से, परिवार के मादम से, समाज के मादम से, निरंतर धीरे धीरे वह सीखता रहता है, और अपना उनत करते हुए विकास के पर अग्रसर होता है किसरा है सिच्छा विकास की प्रिक्लिया क्या है कैसे कि वह जर्म लेता है तो वह किवाल हार मांस का पुतला होता है उसे कुछ पता नहीं होता है जब भी थीविब बड़ा होता है कुछ महीं दे कुछ चाओं के बार बार वह明白 मां के बार बहन के दवार इसके बार पजोस के बार धीले क vamos के बार समाद के रवार धीले जिसके उनका विकास होता है, अगला एटना इस है, सिच्छा एक सामाजी के प्रिक्रिया है, कैसे है? जिब बालत जन्व लेता है, उसे कुछ एही पठा होता है, लेगिन जब जन्व के एक कुछ महीनले, कुछ वर्सों के बाद, दिय जिले उसे सज्ञ्यान होने लगता है, कि मेरी माँ क्या कररे हैं, जब बच्चा वह रोता है, उस्को भूक लगता तो उसकी मान दोड़ जोड़ आती और उसको दूद पिलाना शुरू कर देती है, तो वह समझ जाता कि मैं रोड़ों का तुना में दूद पिलाएगे, यहीं कि वह पर गया सीखने की पिलिया धीले धीले आगे की तरफ बढ़े गी और वह समाद से, समाद की अनुभाओं के समाज के धीले धीले अनुभाओं करेंगे, और समाज में अपने भाओं और विचावों को किस प्रकार प्रस्तूत करेंगे, अपने बातों को किस प्रकार रखेंगे, इसके बारे धीले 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 जनकारी उसको हो जाती है, शिच्छा की विकास की प्रिप्रिया होई थी तो वह के वाल हार मांस का पुद्लावता, लेकिन कुछ सक्थ उसके अंदर बिद्वान होती है, निहित होती है, छुपी राती है, उन सक्थियों को सिच्छा के मात्यम से धीगे धीगे बाहर की तरफ निकाला जाता है, कि इसके मातल से सिच्छा के मात्यम से, अगर सिच्छा के समाथ हो जाएगा पतिम वर उसमें कोई अंतर ही नहीं होता है विञ टाछ सक तद आ शाकने सिछा का और्थ कीवल विध्यायाइओं वहां प्रदक्त अप्सिमेच सिद्विंग area यहां पे सिच्छा विडारत लोग यहां बता रहे हैं कि सिच्छा का अर्थ केवल यह नहीं कि जो वह एक निश्चिक समय में, एक निश्चिक गुभार में, एक निश्चिक पाटक्रम में के अंतरगर, एक निश्चिक सिच्छ के त्वारा जो हम सिच्छा कराण करते हैं वह वाली सिख्छा नहीं है विद्याने के बाहर परिवार में परोज में समाल में अनिक संस्थाओं में जो बालक अनुखव करता है सिखता है अभी का है सिख्छा क्योंकि हमारे त्री उखी प्रिक्रिया के जरुदा का दान्जेगी महादा ने बताये हैं कि पाठीद्रम के अंतरगर्द के बदा पाठीगुस्ता की घ्यान से मतलब नहीं है उसके बाएद समाज के द्वारा अंधों किया गया घ्यान भी शिच्छा के अंतरगर्द आता है जैसे ब्यव्यक्ति अपना संत्रित विकास कर सकता है, कर सकता है बिना सिच्छा की नहीं, लेकित यह भी बात नहीं है, कि सिच्छा उसको संत्रित विकास करेगा, सिच्छा समयोजिन की प्रिकिपिया है, कि वह समाध में अपने आपको कैसे समयोजिन करें, कैसे मिलाएं, समा आग रहेगा अगर समाज में नहीं ढहने मर उस्त आवश्चर पूत अगर है शिच्छा के माजन से हम समाज से अगला पॉइंट है, सिच्छा एक निर्देशन की प्रिक्रिया है, क्या है, सिच्छा एक निर्देशन की प्रिक्रिया है, निर्देशन मतला मार्दर्शन, क्या है, मार्दर्शन, कि हमें क्या करना है, बेवसाइक सिच्छा लेना है, कि साइस की सिच्छा लेना है, कि आर्ट की सिच्छा लेना है, मुझे दर्खेड की तरफ जाना है, कि उत्तक की तरफ जाना है, यह सारी कौन सिच्छी करता है, सिच्छा, अगर सिच्छा नहीं हो, तो मैं अपने जीवन भूपी मार जाते क्या तो उसके लिए सबसे जरूरी यह है कि हमें सिच्छित होना अगर हम सिच्छित रहेंगे तो हम यह पता हो जाएगा कि हमें अपने जीवन को अच्छे से पेडित करने के लिए कि हमार को चुनें और उस मार्प पर चलते हुए अपने आपको उनत की तरह ले जाकर अपना विकास करें और यह सारी परिक्रिया सिच्छा के बारा ही हो सकते हैं लाज़ पॉइंट है, सिच्छा बेवहार में परिवर्तन, क्या है? इन सारे परिक्रियाओं के पर्गणों के बाल ही सिच्छा क्या करता है? एक मनुस्थ के बेवहार में परिवर्तन लाता है. क्या है? प्रक्री में बहुत हैं ठ記得 प्राणिक में समस्से कि मनुश्च है कैसे वण सिच्छा मत्यम से कि बच्चे के गरता है मनुश्र ही मत्ब बत्चे के रूट में जन्म लेता है वह तिन्य हार मांगे फुस्टला होता है तो लेकिन जब वह सिख्चा गर्हाण कर लेता है तो उस पुस्थ सी उपर यानि प्राडियों में सब से एक नंबर ला कुत्तम प्राडी माना जाएगा ये किसके मात्यम से है या सिच्छा के मात्यम से है तो ऐसा होने पे धीरे धीरे उस ब्रैक्ति के विवार में क्या हो जाए ये परिवर्तन हो जाए तो अभी पसुगत व्यवार करेगा तो आदो का हमारा वाट अभी था शिच्छा की परगीड के अंतरगर्च मसेट इंड होजयक करका साथ अंतरग्रख स्टाव थियरेडियधिक सघ्जजीक परगऴ थिप्करियायद के बाद है कि नहीं समाज से भी कुछ सीखते हैं अपने विचारों गाउं का अधान प्रण करते हैं सिच्छा विकास की प्रिक्रिया क्या है सिच्छा के माध्यम से हमारा निरंतर उम्नत के माध पर विकास होता रगता है विकास में बालक के अंदर जन्म समय के सकती नहीं भूती है चुपी रगती है वो सिच्छा के माध्यम से बावार निकाला जाता है और उसको निरंतर आणी की तरह लेदाया जाता है सिच्छा का अर्व के वाल बिड्डालों में प्रदत ग्यान दक्सिमित नहीं है यहां पर सिच्छा विद्डालत को कर रहा है कि हमें जो बिड्डाले के सिच्छा मिल रही है वही के वाल सिच्छा नहीं है सिच्छा समायोजर की प्रिक्रियार सिच्छा हुआ मात्यम है जिसके मात्यम से हम अपने आपको समायोजित कर सकते हैं मिल सकते हैं अगर सिच्चा न हो तो हम अपने आपको समार में समाही नहीं कर पाएगे, समाही अभजन नहीं कर पाएगे, और क्या हो, मान्सी ग्रूप से घactor हो जाएगे, Dire playedrit हो शिच्छा इतनी देदन की पटिया, शिच्छा हमें भी बताती है कि हमें अपने जीवन में सफर होने के नीच कौन सा मार चुनना चाहिए, यह प्रामास को देती है, शिच्छा देती है, शिच्छा ब्योहार में परिवर्तन और बेंग ज़न्म लेता है, तो उसके पास शिच तो शिच्छा के माध्यां से धीर दीर उस बच्चे को बढ़ा होने परिवरता है वह अनप्राइबं जाता है धन्य बाद दोस्तों आज का टॉपिक नहीं समग चुका अगले प्रापिक के लिए हम आपसे फिर मिलते हैं